आप सभी लोगों को नमस्कार। मैं इम्पोर्टेंट एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात कर रहा हूं और उसका नाम है बोधिसत्व। बोधिसत्व कहीं ना कहीं इस प्रकार से ध्यान रखना, बुद्ध के कुछ जन्म पूर्व वाले भी हैं, उन जन्मों को लेकर कहीं ना कहीं महायान में कंसेप्ट है कि बोधिसत्व के रूप में बुद्ध बार बार इस संसार में आते हैं और लोगों को मोक्ष यानी निर्वाण प्राप्त करने में मदद करते हैं। तो आज ये क्लास कहीं ना कहीं बोधिसत्वों के ऊपर आधारित है। थोड़ा सा हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो बोधिसत्व को देखा जाए तो यहाँ पर बोधिसत्व के विषय में हम बात करते हैं। बोधिसत्व, चलिए, तो यहाँ पर बोधिसत्व के ऊपर अगर बात करते हैं बोधिसत्व, तो यहाँ पर पहली ही बात आ जाती है कि जो महायान का आदर्श है, महायान का आदर्श अगर देखते हैं तो वो क्या है? वो बोधिसत्व है, बोधिसत्व है। तो जो महायान का जो आदर्श है वो क्या है? बोधिसत्व है। इस बात को ध्यान रखना, यानी मोक्ष प्राप्ति के बाद भी जो दूसरे प्राणी की मुक्ति का निरंतर प्रयास करे उसे बोधिसत्व कहा जाता है। यानी जिसने मोक्ष प्राप्त कर लिया लेकिन दोबारा कुल मिला के दूसरे की मदद करने के लिए आ रहा है, तो मोक्ष प्राप्ति के बाद भी जो दूसरे प्राणी, यानी इस प्रकार से बोधिसत्व क्या है इसको देखते हैं तो बोधिसत्व क्या है, यहाँ पर मोक्ष प्राप्ति के बाद भी, मोक्ष प्राप्ति के बाद भी, बाद भी जो दूसरे प्राणी, मोक्ष प्राप्ति के बाद भी जो दूसरे प्राणी को कहीं न कहीं एक प्रकार से मुक्ति का निरंतर प्रयास करते हैं उसे ही बोधिसत्व कहा जाता है। दो दूसरे प्राणी की मुक्ति का, की मुक्ति का, मुक्ति का निरंतर प्रयास करते हैं, निरंतर प्रयास करते हैं, प्रयास करते हैं, उसे ही, उसे ही बोधिसत्व कहा जाता है। इस बात को ध्यान रखना, उसे ही क्या कहा जाता है? बोधिसत्व कहा जाता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखना, इस तरह से क्वेश्चन आपसे बिल्कुल पूछे जा सकते हैं, उसे ही बोधिसत्व कहा गया है। क्लियर है? बोधिसत्व स्वयं यातना सहकर मानवता को कहीं ना कहीं मुक्ति दिलाता है। यानी बोधिसत्व स्वयं यातना सहता है, यानी बोधिसत्व स्वयं यातना सहकर, बोधिसत्व इस तरीके से स्वयं यातना सहकर, स्वयं यातना सहकर, इस प्रकार से ध्यान रखना, मुक्ति दिलाता है, मुक्ति दिलाता है, दिलाता है उसे ही, यानी जो कहीं ना कहीं बोधिसत्व स्वयं यातना सहता है, संसार में आता है और कहीं ना कहीं मानवता को मुक्ति दिलाता है। इस प्रकार से बोधिसत्व स्वयं यातना सहकर मानवता को, मानवता को मुक्ति दिलाता है। इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। बोधिसत्व को उपपादुक, उपपादुक अर्थात स्वतः उत्पन्न माना जाता। उपपादुक यानी एक प्रकार से बोधिसत्व को यानी उपपादुक, उपपादुक या स्वयं उत्पन्न होने वाला। उपपादुक का मतलब क्या है? स्वतः उत्पन्न, यानी इस प्रकार से स्वतः उत्पन्न माना जाता है। तो इस तरीके से स्वतः उत्पन्न माना जाता है, ये भी थोड़ा सा ध्यान रखना, स्वतः उत्पन्न माना जाता है। उपपादुक शब्द इसके लिए आता है, ये भी आपसे बिल्कुल पूछा जा सकता है। बोधिसत्व की संतान को भी उपपादुक माना गया है, यहाँ पर ध्यान रखना, यानी जो बोधिसत्व की संतान होते हैं, बोधिसत्व की संतान को भी, संतान को भी इस प्रकार से क्या कहा जाता है? उपपादुक। तो इस तरीके से उपपादुक, ये क्वेश्चन आता है, उपपादुक कहा जाता है, यानी बोधिसत्व की संतान को भी उपपादुक कहा जाता है। इस आधार पर बुद्ध के पुत्र राहुल को भी क्या किया गया, कहीं ना कहीं इस आधार पर, इस आधार पर, इस आधार पर बुद्ध के पुत्र, बुद्ध के पुत्र राहुल को, राहुल को भी क्या कहा गया? तो कहीं ना कहीं उपपादुक कहा गया। क्या कहा गया? उपपादुक, यानी राहुल को भी उपपादुक कहा जाता है। ये भी प्रश्न आपसे पूछा जाता है, क्लियर है। इसके बाद अगर बात करते हैं तो बोधिसत्व का जन्म अगर देखें तो दस माह गर्भ में रहकर होता है। वो उसके जन्म के एक सप्ताह बाद उसकी माता का देहांत हो जाता है। जन्म लेते ही बोधिसत्व सात कदम चलते हैं। यानी प्रश्न ये है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि बोधिसत्व का जो जन्म हो रहा है, जैसा कि बुद्ध के विषय में अपन जानते हैं कि बोधिसत्व का जो जन्म होता है वो कहीं ना कहीं दस माह पर होता है। कितने माह पर? यानी बोधिसत्व का जो जन्म हो रहा है वो दस माह पर हो रहा है, एक पहला है, यानी इस प्रकार से दस माह गर्भ में रहकर होता है। उसके जन्म के एक सप्ताह बाद कहीं ना कहीं होता है, यानी दस माह वो गर्भ में रहता है। उसके जन्म के एक सप्ताह बाद, यानी बोधिसत्व के जन्म के एक सप्ताह बाद, एक सप्ताह बाद माँ का क्या होता है? माँ का देहांत हो जाता है। यानी जन्म के एक सप्ताह बाद कहीं ना कहीं माँ का देहांत हो जाता है। ये भी प्रश्न आपसे बिल्कुल कहीं ना कहीं पूछा जा सकता है। इसके बाद जन्म लेते ही बोधिसत्व सात कदम चलते हैं। कहीं ना कहीं जन्म लेते ही ये बोधिसत्व जो हैं, ये जन्म लेते ही इस प्रकार से जो है सात कदम चलते हैं। यानी ये कहीं ना कहीं सात कदम चलते हैं। जन्म लेते ही ये सात कदम चलते हैं। और जब जन्म लेते ही सात कदम चलते हैं तो ये क्या कहते हैं कि कहीं ना कहीं मैं लोक में श्रेष्ठ हूँ और यह मेरा अंतिम जन्म है, यानी अब पुनर्भव नहीं होगा। इस प्रकार से मैं जगत में श्रेष्ठ हूँ, मैं लोक में श्रेष्ठ हूँ ये कहते हैं। और फिर क्या कहते हैं? श्रेष्ठ हूँ, मैं लोक में श्रेष्ठ हूँ, यह मेरा, यह मेरा अंतिम जन्म है, मेरा यह अंतिम क्या है? जन्म है। कौन कहता है? बोधिसत्व कहते हैं कि मैं लोक में श्रेष्ठ हूँ और यह मेरा अंतिम जन्म है, अब पुनर्भव नहीं होगा, यानी दोबारा जन्म नहीं होगा, यानी अब जो है एक प्रकार से देखा जाए तो पुनर्भव नहीं होगा। तो यहाँ पर पुनर्भव नहीं होगा, ये सभी प्रश्न आपसे बिल्कुल पूछा जाएगा। इसके बाद अगर बात हम लोग कर लेते हैं, थोड़ी सी चीज़ों को लेकर आगे बढ़ें तो जो कहीं ना कहीं देखा जाए तो एक प्रकार से बोधिसत्व का गुण क्या है? महामैत्री एवं महाकरुणा बोधिसत्व का प्रमुख गुण है। तो यहाँ पर बात कर सकते हैं कि महामैत्री, महामैत्री और कहीं ना कहीं महाकरुणा, इस प्रकार से महाकरुणा, इस तरीके से बोधिसत्व का प्रधान गुण है। बोधिसत्व का कहीं ना कहीं इस तरीके से हम बात करें तो बोधिसत्व का प्रधान गुण है। तो यहाँ पर बोधिसत्व का प्रधान गुण हम देखते हैं क्या है बोधिसत्व का? महामैत्री और महाकरुणा, ये बोधिसत्व का प्रधान गुण है। इसमें भी सबसे ऊपर दान या करुणा है, जो कि पहली परमिता भी है। यानी कहीं ना कहीं एक प्रकार से इसके ऊपर सबसे ऊपर क्या है? दान या करुणा। यानी सबसे ऊपर देखा जाए तो दान या करुणा है। ये थोड़ा सा ध्यान रखना, ये आपसे बिल्कुल पूछा जाएगा कि प्रधान गुण क्या है, तो महामैत्री महाकरुणा है। यानी एक प्रकार से करुणा को श्रेष्ठ माना गया है। और इस तरीके से सभी चीजें आपसे बिल्कुल पूछी जाएंगी। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं, एक शब्द आता है पारमिता, यानी कहीं ना कहीं प्रत्येक बोधिसत्व को चारित्रिक पूर्णताएं कहीं ना कहीं पूरी करनी होती थी, और चारित्रिक पूर्णताएं जिनको पारमिता कहा जाता है। प्रत्येक चारित्रिक पूर्णता का मतलब है कि करुणावान होना चाहिए, दानवान होना चाहिए, चरित्रवान होना चाहिए, इसको ही पारमिता कहते हैं। तो प्रत्येक बोधिसत्व को चारित्रिक पूर्णताएं जिनको पारमिता कहा जाता है प्राप्त करना अनिवार्य है। इनकी संख्या दस बताई गई है, कितनी है? तो इस प्रकार से पारमिता, पारमिता का मतलब है पारमिता यानी कहीं ना कहीं प्रत्येक बोधिसत्व को, प्रत्येक बोधिसत्व को, बोधिसत्व को चारित्रिक, चारित्रिक पूर्णताएं प्राप्त करना अनिवार्य है, अनिवार्य है। और इसको क्या कहा गया है? इसी को पारमिता कहा गया है, जिनकी संख्या कितनी है? दस है। यानी दस पारमिताओं को कुल मिला के कहीं ना कहीं प्राप्त करना अनिवार्य है। ये आपसे बिल्कुल कहीं ना कहीं पूछा जा सकता है। हम यहाँ पर बात कर सकते हैं कि महावस्तु में, यानी महावस्तु में इस तरह से बोधिसत्व के विभिन्न क्रियाकलापों का वर्णन किया गया है। इस प्रकार से महावस्तु में अगर हम बात करते हैं तो महावस्तु में, महावस्तु में बोधिसत्व, बोधिसत्व के क्रियाकलापों का, क्रियाकलापों का वर्णन किया गया है। तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखना, क्रियाकलापों का वर्णन किया गया है। अब यहाँ पर और आगे थोड़ा सा बात कर लेते हैं। तो अब तक कुल पांच बोधिसत्व हो चुके हैं, छठे आने वाले हैं। यानी अब तक, अब तक कुल पांच बोधिसत्व हो चुके हैं, बोधिसत्व हो चुके हैं, छठे आने वाले हैं। यानी छठे क्या है? इस प्रकार से मैत्रेय के रूप में आने वाले हैं। इस बात को ध्यान रखना, छठे कौन है? आने वाले हैं। अब चलिए यहाँ पर कहीं की सबसे पहले बोधिसत्व जो थे वो अवलोकितेश्वर या padmapani हैं। यानी पहला बोधिसत्व अगर बात करते हैं तो अवलोकितेश्वर, अवलोकितेश्वर यानी इनको padmapani कहा जाता है। क्या कहा जाता है? padmapani. यानी एक प्रकार से अवलोकितेश्वर या इनको padmapani कहते हैं। इनका प्रतीक पद्म है। कहीं ना कहीं पद्म मतलब प्रतीक क्या है? कमल। तो इनका प्रतीक जो है, इनका, इनका प्रतीक जो है इस तरीके से क्या है? पद्म। पद्म का मतलब क्या है? कमल। तो इस प्रकार से इनका प्रतीक जो है पद्म या कमल है। ये भी आपसे बिल्कुल कहीं ना कहीं पूछा जाएगा। इसका विशेष गुण दया करना है। यानी इसका विशेष गुण क्या है? इसका विशेष गुण क्या है? तो विशेष गुण जो है ध्यान रख लेना, इसका विशेष गुण दया करना है। क्या करना है? दया करना है। ये भी आपसे बिल्कुल पूछा जाएगा। तो इसका विशेष गुण क्या है? दया करना है। ये भी आप पूछा जाता है। इसके बाद अगर बात करते हैं कि ये प्रधान बोधिसत्व भी इनको कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्रधान बोधिसत्व भी कहा जाता है। और इनकी समता वैदिक देवता विष्णु से की गई है। यानी इनको जो है, इनको, इनको प्रधान बोधिसत्व भी कहा जाता है। प्रधान बोधिसत्व, बोधिसत्व भी कहा गया है, बोधिसत्व भी कहा गया है, ये ध्यान रखना। और इनकी समता, इनकी समता अगर देखा जाए, इनकी समता किससे की गई है? तो विष्णु से की गई है। तो इनकी समता किससे की गई है? विष्णु से। तो इनकी समता किससे की जाती है? तो विष्णु से की जाती है। ये भी आपसे बिल्कुल कहीं ना कहीं पूछा जाएगा, ठीक है ना।
चलिए बहुत अच्छी बात है। और यहाँ पर यहाँ पर एक क्वेश्चन बनेगा कि कन्हेरी की गुफा संख्या 41 में इनका अंकन एकादश मुखी के रूप में किया गया है। तो यहाँ पर ध्यान रखना, कन्हेरी की कन्हेरी की गुफा संख्या गुफा संख्या 41 में, कन्हेरी की गुफा संख्या 41 में इनका जो अंकन किया गया है कहीं ना कहीं एकादश मुखी के रूप में किया गया है। यानी इनका अंकन इनका अंकन एकादश मुखी के रूप में किया गया है, एकादश मुखी। तो यहाँ पर एकादश मुखी के रूप में, यानी एकादश मुखी का मतलब जो 11 हेड के रूप में, इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखना, के रूप में किया गया है। तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखना, एकादश मुखी के रूप में इनका अंकन किया जाता है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। यहाँ उन्हें अपनी शक्ति तारा एवं भ्रकुटी के साथ प्रदर्शित किया गया है। यहाँ इन्हें अपनी शक्ति तारा एवं भ्रकुटी के साथ, यहाँ पर यहाँ पर इन्हें अपनी शक्ति अपनी शक्ति तारा और भ्रकुटी के साथ, भ्रकुटी के साथ प्रदर्शित किया गया है। तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखना, प्रदर्शित किया गया है। इसके बाद कन्हेरी की गुफा के बाद अगर बात करते हैं तो अजंता की गुफा संख्या एक में भी अवलोकितेश्वर का अंकन किया गया है। यानी एक प्रकार से देखें तो यहाँ पर अजंता की अजंता की गुफा संख्या एक में, गुफा संख्या एक में इस तरीके से ध्यान रखना, एक में इनका भी अंकन अवलोकितेश्वर के रूप में किया गया है, के रूप में किया गया है। तो अवलोकितेश्वर के रूप में किया जाता है, ये भी आपसे बिल्कुल पूछा जाएगा। इसके बाद मंजूश्री की बात करते हैं। यह बुद्धि को प्रखर करते हैं, इनके एक हाथ में खड्ग है, यानी दूसरे तुलना के कौन है, तो इस प्रकार से मंजूश्री की बात करते हैं, मंजूश्री। और ये मंजूश्री कौन है, एक प्रकार से अगर देखा जाए तो ये मंजूश्री यह बुद्धि को प्रखर करते हैं। ये क्या करते हैं, यह बुद्धि को प्रखर करते हैं। तो ये बुद्धि को कहीं ना कहीं इस प्रकार से देखा जाए तो प्रखर करते हैं। ये भी क्वेश्चन आपसे बिल्कुल पूछा जा सकता है कि ये बुद्धि को प्रखर करते हैं, इनके एक हाथ में खड्ग है और दूसरे में प्रज्ञा पारमिता सूत्र किताब है। यानी इनके एक हाथ में, इनके एक हाथ में, ये सब क्वेश्चन आते हैं, इनके एक हाथ में, एक हाथ में खड्ग है, खड्ग है और दूसरे हाथ में अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं एक प्रकार से दूसरे हाथ में प्रज्ञा पारमिता, प्रज्ञा पारमिता दूसरे हाथ में प्रज्ञा पारमिता कहीं ना कहीं एक प्रकार से ध्यान रखना सूत्र किताब है। तो प्रज्ञा पारमिता सूत्र जो है इस प्रकार से किताब दूसरे हाथ में है, ये भी आपसे बिल्कुल पूछा जाएगा। तो प्रज्ञा पारमिता सूत्र कहीं ना कहीं दूसरे हाथ में किताब भी है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मंजूश्री को ही भावी बुद्ध यानी मैत्रेय का शिक्षक माना गया है, यानी मंजूश्री को ही इस प्रकार से ध्यान रखना, मंजूश्री को ही, मंजूश्री को ही इस तरीके से भावी बुद्ध, भावी बुद्ध या मैत्रेय का, या मैत्रेय का भावी बुद्ध या मैत्रेय का शिक्षक माना गया है, शिक्षक माना गया है। ये थोड़ा सा ध्यान रखना, शिक्षक माना गया है। तो यहाँ पर इस तरह की चीज़ें आपसे बिल्कुल कहीं ना कहीं पूछी जाएंगी। दूसरे हो गए, तीसरे की बात अगर कर लेते हैं तो तीसरे कौन थे? तो वज्रपाणि, इंद्र देवता की भांति पाप एवं असत के शत्रु हैं, यानी वज्रपाणि जिन्होंने वज्र धारण कर रखा है। तो यहाँ पर वज्रपाणि की बात करते हैं, वज्रपाणि जिन्होंने इंद्र के समान क्या धारण कर रखा है? वज्र धारण कर रखा है, वज्र धारण कर रखा है इन लोगों ने। और कहीं ना कहीं इनको इंद्र देवता की भांति पाप एवं असत के शत्रु हैं, यानी एक प्रकार से देखा जाए तो इंद्र देवता की भांति, इंद्र देवता की भांति इस प्रकार से पाप और असत के, पाप और असत के शत्रु हैं, पाप और असत के शत्रु हैं, इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखना। तो ये पाप और असत के शत्रु हैं, ये भी आपसे पूछा जाएगा। इसके बाद कहीं ना कहीं एक और है क्षितिग्रह, और एक प्रकार से जो है क्षितिग्रह, इनकी परिकल्पना एक आदर्श कारागृह के नियामक के रूप में की गई है। तो क्षितिग्रह भी कहीं ना कहीं आते हैं। तो यहाँ पर चौथे जो हैं वो कहीं ना कहीं क्षितिग्रह हैं, क्षितिग्रह। तो इस तरीके से इस प्रकार से क्षितिग्रह ये भी कहीं ना कहीं एक है, ये भी थोड़ा पूछा जा सकता है। तो क्षितिग्रह इनकी जो कल्पना की गई है एक आदर्श कारागा कारागृह के नियामक के रूप में की गई है, यानी एक आदर्श, एक आदर्श कारागृह, कारागृह के नियामक के रूप में। तो इस तरीके से कारागृह के नियामक के रूप में कहीं ना कहीं की जाती है, ये भी प्रश्न आपसे बिल्कुल पूछा जा सकता है। इसके बाद आते हैं अमिताभ, ये स्वर्गिक बुद्ध हैं तथा विश्व के अधिष्ठात्र देव हैं, तो इन्हें स्वर्गिक बुद्ध कहा जाता है अमिताभ को। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं पांचवें जो आएंगे वो अमिताभ आएंगे। क्या आएंगे? अमिताभ। और अमिताभ को क्या कहते हैं? स्वर्गिक बुद्ध कहा जाता है। तो यहाँ पर इस प्रकार से ये स्वर्गिक बुद्ध हैं, ये भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। ये स्वर, अब यही आ जाए कि स्वर्गिक बुद्ध किसे कहा गया है, तो कहीं ना कहीं स्वर्गिक बुद्ध जो है अमिताभ को कहा जाता है, ये भी है। यह विश्व के अधिष्ठात्र देव हैं, अधिष्ठात्र देव हैं, ये जो है ध्यान रखना विश्व के, विश्व के अधिष्ठात्र देव हैं। तो अधिष्ठात्र, अधिष्ठात्र देव हैं। तो इस तरीके से ये विश्व के अधिष्ठात्र देव हैं, ये भी प्रश्न आपसे बिल्कुल पूछा जा सकता है। और छठवें की बात करते हैं जो भावी बुद्ध के रूप में अब कहीं ना कहीं हमारे सामने आएंगे, तो वो भी बोधिसत्व भावी बुद्ध के रूप में आएंगे और ये पीड़ित उद्धारक की संकल्पना इनसे जुड़ी है। पीड़ित उद्धारक यानी कहीं ना कहीं इस प्रकार से जो मैत्रेय हैं, मैत्रेय हैं ये कुल मिला के भावी बुद्ध के रूप में आएंगे, भावी बुद्ध के रूप में, यानी भावी बुद्ध माना गया है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। और इनको संसार में जब बहुत लोगों को पीड़ा होगी तो उनका उद्धार करने के लिए आएंगे, इसीलिए इनको पीड़ित उद्धारक की संकल्पना दी गई है। तो इनको पीड़ित उद्धारक, तो पीड़ित उद्धारक की संकल्पना, तो इनके साथ क्या जुड़ी हुई है? तो कहीं ना कहीं पीड़ित जो लोग हैं उनको कहीं ना कहीं उद्धार करने के लिए ये धरती पर आने वाले हैं। ये भी थोड़ा सा आपसे पूछा जा सकता है। कहीं ना कहीं एक प्रकार से ऐसा आता है कि बुद्ध के जन्म के चार हजार साल बाद मैत्रेय का जन्म होगा। इनको दयालु बोधिसत्व भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इनको दयालु बोधिसत्व भी कहा गया है। तो इनको दयालु बोधिसत्व भी कहा जाता है। तो इनको दयालु बोधिसत्व भी कह दिया गया क्योंकि कहीं ना कहीं दयावान होंगे, पीड़ितों का हरण करेंगे, दुख हरण करेंगे। गांधार कला में निर्मित बोधिसत्वों की मूर्तियों में सर्वाधिक मैत्रेय की ही हैं, ये भी आपसे पूछी जा सकती है। यानी गांधार कला में निर्मित जो भी कुल मिला के बोधिसत्व की मूर्तियां हैं, तो गांधार, गांधार कला में निर्मित, गांधार कला में निर्मित बोधिसत्व की मूर्तियों में, बोधिसत्व की मूर्तियों में, तो बोधिसत्व की मूर्तियों में इस प्रकार से ध्यान रखना, सर्वाधिक इस प्रकार से किसकी हैं? तो सर्वाधिक जो मूर्तियां हैं ये कहीं ना कहीं मैत्रेय की हैं। सर्वाधिक किसकी हैं? तो मैत्रेय की हैं, ये भी आपसे पूछा जाएगा। तो सर्वाधिक जो मूर्तियां बन रही हैं वो मैत्रेय की बन रही हैं, ये भी आपसे पूछा जाएगा। इसके बाद और आगे बात करते हैं, ये कलशधारी हैं और इनका कहीं ना कहीं कलशधारी हैं। इस प्रकार से कला में इन्हें वरद मुद्रा के रूप में प्रदर्शित किया गया है। यानी ये कौन है? तो ये कलशधारी हैं, यानी एक प्रकार से जो है ये कलशधारी हैं, ये भी आपसे पूछा जाएगा। और कहीं ना कहीं कला में इन्हें वरद मुद्रा में प्रदर्शित किया गया है। कला में इन्हें क्या किया गया है? तो इन्हें वरद मुद्रा के रूप में, वरद मुद्रा के रूप में, मुद्रा के रूप में प्रदर्शित किया गया है। तो यहाँ कहीं ना कहीं इस तरीके से वरद मुद्रा के रूप में इनको क्या किया गया है? प्रदर्शित किया गया है। किसको? इस प्रकार से मैत्रेय को। तो कला में वरद मुद्रा के रूप में इनको प्रदर्शित किया जाता है। ये भी प्रश्न आपसे पूछा जाएगा, ठीक है ना।
सर्वप्रथम कनिष्क प्रथम कनिष्क की मुद्रा पर मैत्रेय बुद्ध का अंकन मिलता है, यानी सर्वप्रथम कनिष्क की मुद्रा पर मैत्रेय बुद्ध का अंकन मिलता है, ये भी ध्यान रखना। तो सर्वप्रथम इस प्रकार से कनिष्क की मुद्रा पर, कनिष्क की मुद्रा पर ये आता है क्वेश्चन, मुद्रा पर इस तरीके से मैत्रेय, मैत्रेय बुद्ध का, मैत्रेय बुद्ध का अंकन मिलता है। तो यहाँ पर हम लोगों ने बोधिसत्व के ऊपर कहीं ना कहीं इस प्रकार से चीज़ें पढ़ी हैं जो आप लोगों से बिल्कुल पूछा जाएगा। आप सभी लोगों को बहुत-बहुत नमस्कार।